बिग बॉस 13 से निकलने के बाद माहिरा सिध्धात की नहीं होती बात क्या फिर हुआ जगड़ा? आखिर सिध्धात क्यू है माहिरा से नाराज? क्या पारस है इसकी वज़व? क्या है इसकी पूरी कहानी आई ये जानते हैं बिग बॉस 13 में सिध्धात शुक्ला और माहिरा शर्मा के बीच शुरुवात में कई पार जगड़े हुए थे माहिरा ने सिध्धात के बारे में काफे कुछ बुरा कहा था लेकिन दीरे दीरे उनके रिष्टे में बड़ा बदलाव दीखने को मिला उनकी दोस्ती हो गई इसके बाद से सिध्धात माहिरा ने शो में हमेशा एक दूचे का साथ दिया लेकिन क्या आप जानते हो कि शो खतम होने के बाद से माहिरा शर्मा और सिध्धात शुक्ला संपर्क में नहीं है तेली चकर की रिपोर्ट के मुताबिक माहिरा शिर्मा की सिधात शुक्ला से बात नहीं होती है इसकी वज़ा बताते हुए माहिरा ने कहा मैं ऐसे शक्स नहीं हूँ जो खुद से पहले मेसेज करे या फोन करे यही वज़य है कि मैं सिधाश शुकला के साथ संपर्क में नहीं हूँ हालकि इसके साथ ही माहिरा ने फैंस को ये भी भरूसा दिलाया कि लॉक्डाउन खत्म होने के बाद मैं सिधाश से जरूर मिलेंगी बात करी सिधाश शुकला की तो उनका मिजास दी कुछ ऐसा ही है सिधाश शुकला कई बार बता चुके हैं कि वो फोन पर जादा बात नहीं करते हैं ना ही अपने दोस्तों को जादा फोन करते हैं उनके दोस्तों के ही उन्हें फोन आते हैं माहिरा की चाहे सिध्धा शुक्ला से बात नहीं हो रही हो, लेकिन पारस छाबड़ा के साथ उनके लगातार बात चीत हो रही है। पारस और माहिरा बिग बॉस में भी अच्छे दोस्त है। शो से निकलने के बाद भी भी अच्छे दोस्त बने हुए हैं। दोनों के अफेर की भी चर्चा है, उन्होंने साथ में एक म्यूजिक वीडियो किया है। विसाथ में पंजाबे फिल्म में भी काम करने वाले हैं। तो विवर्स क्या कहना है आपका माहिरा के पॉइंट और व्यू को लेकर बताईए हुमें कमेंट सेक्षिन में तब तक स्टे चून विट अस।